Welcome lovers, welcome to physicslover YouTube channel. Continuity हम पढ़ रहे थे, continuity एंड differentiability, तो उसमें हमने पहला पार्ट continuity कंप्लीट कर लिया था। अब हम मूव ऑन करते हैं next up to differentiability. Differentiability पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए what is called the differentiation actually. तो आपने फिजिक्स में ज़रूर पढ़ा होगा, शायद हम जब ऑफलाइन में थे तो हमने डिस्कशन भी किया था काफ़ी सारे स्टूडेंट के साथ डिफरेंशिएशन के बारे में फिजिक्स में, और अमन भैया ने भी आपको ज़रूर बताया होगा what is called the differentiation. So सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं what is the differentiation is a basic idea. मान लीजिए आपके सामने y is equal to something f of x function है, ठीक है, y is equal to something f of x function, उसका डिफरेंशिएशन लिखने का जो तरीका होता है वो होता है y डैश। Y डैश से रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं एफ डैश एक्स से। एक्चुअली करते क्या हैं हम यहाँ पर, हम करते हैं y is equal to आपके सामने एफ ऑफ एक्स फंक्शन होता है, तो हम यहाँ पे करते हैं y को डिफ्रेंशिएट करते हैं। यदि मान लीजिए x का फंक्शन बना हुआ है x के रेस्पेक्ट में, तो उसको हम इस प्रकार रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। हम इसको आगे ग्राफिकली भी देखेंगे जब आप, आपका एक नया आगे फर्दर टॉपिक आएगा एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में इसको मैं आपको ग्राफ से भी समझाऊंगा, लेकिन अभी फिलहाल के लिए आप इसको याद कर लीजिए कैसे देख करते हैं। D y by D x को d y by d x से रिप्रेजेंट करेंगे या फिर एफ डैश एक्स से करेंगे। अच्छा, डिफ्रेंशिएशन सॉल्व करने के दो तरीके होते हैं। सबसे पहला जो तरीका होता है वो होता है ab initio method. Ab initio method आपके बारहवीं तक कहीं भी जिक्र नहीं होगा। बेसिकली मेरे एक टीचर ने मुझे बताया था एब इनिशियो मेथड, आप नाम जिक्र नहीं है, इसका नाम जिक्र नहीं है एब इनिशियो मेथड का, लेकिन इसका मेथड जरूर जिक्र है। वो देखिए किस प्रकार है, वो है आपका, पहले देखिए देखते हैं एब इनिशियो मेथड, ठीक है। एब इनिशियो मेथड कहता है कि यदि मान लीजिए कोई भी फंक्शन एफ ऑफ एक्स है तो उसका हम डिफरेंशिएशन लिखेंगे एफ डैश एक्स किस प्रकार लिखेंगे, limit limit h approaches to zero, limit h approaches to zero f sorry ठीक है, h approach to zero f of x plus h minus f of h divide by x plus h minus x. इस प्रकार हम लिख रहे होते हैं किसी भी फंक्शन का differentiation with the help of ab initio method. अच्छा, ये ये चीज़ क्यों हम इस चीज़ को पढ़ते हैं, ये वाला मेथड क्यों पढ़ते हैं? बेसिकली ये आपको डिफरेंशिएशन में सबसे ज़्यादा काम आएगा डायरेक्ट डिफरेंशिएशन करने का, और यही यूजफुल है और सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है, आपको डायरेक्ट डिफरेंशिएशन याद रखिए। तो फिर काम क्या है एक्चुअली में एब इनिशियो मेथड का? एब इनिशियो मेथड काम आता है आपका एक कुछ टफ सवाल इसके एब इनिशियो मेथड के बेसिस पे आते हैं, जो कि केवल केवल इस इस मेथड से ही हो सकते हैं JEE ADVANCE में और जेईई मेंस में, ठीक है। यदि आपको इसके ऊपर सवाल चाहिए, इसके ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए तो आप मैसेज कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। बेसिकली हम इसको तब डिस्कस करेंगे जब आपका मैं आपका कमेंट आएगा मेरे पास।
देखिए अगली एक और बात हम जानने की कोशिश करते हैं कि जब आपको मैं कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस टॉपिक पढ़ा रहा था उसमें मैंने एक डिस्कशन किया था कि every differentiable function is a continuous. यदि every differentiable function is a continuous, ठीक है, हर डिफरेंशिएबल फंक्शन क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है, इसका इनवर्स ट्रू हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, it is a very important point, आपका फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह में दे सकता है if you are from board student, ठीक। तो every differentiable function is a continuous function. चलिए ये तो हो गया अब इनिशियो मेथड का थोड़ी सी जानकारी, ठीक है। अब हम मूव का ऑन करते हैं डायरेक्ट डिफरेंशिएशन में, ठीक। तो देखिए डायरेक्ट डिफरेंशिएशन में सबसे पहले आपको एक चीज़ याद रखना है, कुछ मैं रूल्स बताऊंगा, रूल्स को आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए रूल से पहले हम कुछ, अ, नॉर्मल डिफरेंशिएशन देख लेते हैं, डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मान लीजिए आपके सामने x to the power n function है। फंक्शन क्या है आपके सामने, एफ ऑफ एक्स बराबर x to the power n। अब मैं पूछता हूँ what is the f dash x, तो आपको याद रखना है कि एफ डैश एक्स क्या होता है, n into x to the power n minus one. देखिए मैंने क्या किया है, ये जो एन था इसको मैं नीचे ले आया हूँ, है ना, ये आपके सामने क्या है, डी ऑफ डी वाई, ठीक है। तो एन था मैंने उसको आगे ले आया और एन को ऊपर एक घटा दिया। चलिए यदि ऐसा है तो आप मुझे बताइए x to the power five का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है, y is equal to ये है, तो बताइए y d y by d x क्या होगा। तो क्या होगा बताइए d y by d x, पाँच को नीचे ले आइए ऊपर एक घटा दीजिए, तो क्या हो जाएगा ये five x to the power four. चलिए आपको ये पहला वाला समझ में आया, आई थिंक आप ये पढ़ चुके होंगे, फिर भी मैं आपका एक बार रिवीजन कराए दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद जो आपका यूज़फुल है यहाँ पर, जो आपके, अ, आपको दू-, दूसरा यूज़फुल फंक्शन आपको याद रखना है कि, अ, फंक्शन, अ, मान के चलिए f of x is equal to sine x है, तो एफ डैश एक्स क्या होगा, तो बताइए साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स होता है, आप पढ़ चुके हैं। उसी प्रकार आप मुझे बताइए कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है minus of sine, minus of sine x. चलिए उसके बाद बताइए टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है आपके सामने, टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। ये आप शा-, शायद आई थिंक पढ़ चुके हैं, ठीक है। और मैं आपको और सारे के सारे डिफ्रेंशिएशन के एक पीडीएफ भेज दूंगा ग्रुप में, जो हमारा ग्रुप है उसमें मैं आपको शेयर कर दूंगा। और यदि आप आउट, आउटली यदि इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप, अ, ग-, व्हाट्सएप, यूट्यूब में दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, आपको मैं वहाँ से पीडीएफ भेज दूंगा। सारे के सारे डिफ्रेंशिएशन, मेथड ऑफ डिफ्रेंशिएशन के सारे के सारे फॉर्मूले इन द जो कि सारे एड-, आपके एडवांस में भी आते हैं, मेंस में भी आते हैं, सारे बड़े-बड़े एग्जाम में जितने भी आपके डिफ्रेंशिएशन से रिलेटेड फॉर्मूले हैं उस पीडीएफ में आपके सारे, सारे के सारे फॉर्मूले कवर हो जाएंगे, ठीक है।
ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मैं आपके रूल्स के बारे में बात कर रहा था। तो देखिए रूल्स क्या होता है डायरेक्ट डिफरेंशिएशन का। रूल्स ये होता है कि मान लीजिए दो फंक्शन आपके एडिशन में है, मान लीजिए u एक फंक्शन था और v एक फंक्शन था, दोनों क्या है आपस में एडिशन में है, दोनों फंक्शन क्या है जुड़े हुए हैं। उस केस में जब आप डिफरेंशिएशन करोगे पूरे फंक्शन का, ठीक है, आपका मान एफ ऑफ एक्स बराबर u प्लस माइनस भी एक फंक्शन है, ठीक है, मैं कर रहा हूँ दोनों साइड डिफरेंशिएशन। यदि जब मैं दोनों साइड डिफरेंशिएशन करता हूँ तो क्या होता है, तो देखिए अनडिफरेंशिएशन जाता है अंदर और इंडिविजुअली कर देता है, ठीक है, ये गया अंदर और इंडिविजुअली दोनों पे चढ़ गया, इंडिविजुअली डिफरेंशिएशन हो जाएगा। उसी प्रकार देखिए दूसरा आपके सामने u into v, u multiplied by v, u a मान के चलिए कोई फंक्शन है और v भी कोई एक फंक्शन है, तो यदि पूरे का डिफरेंशिएशन करते हैं तो क्या होता है, एक बार आप क्या करेंगे, सबसे पहले पहले वाले को डिफरेंशिएशन कर देंगे और दूसरे वाले को उसी तरह रहने देंगे। फिर क्या करेंगे आप, पहले वाले को उसी तरह रहने देंगे, दूसरे वाले का डिफरेंशिएशन कर देंगे। तो ये होता है रूल नंबर दूसरा। रूल तीसरा देख लेते हैं क्या है। रूल तीसरा है कि मान लीजिए दो फंक्शन जो हैं u और v आपस में विभाजित है, डिवाइड है, ठीक है, तो आप इसका डिफरेंशिएशन किस प्रकार करते हैं, तो u माइनस we का जो डिफरेंशिएशन होता है वो देखिए नीचे जो दिया होता है उसका कर देते हैं आप स्क्वायर, नीचे जो दिया होता है उसको क्या कर देते हैं, स्क्वायर कर देते हैं। ऊपर क्या करते हैं, ऊपर आप क्या करेंगे, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन कर देंगे और नीचे वाले को एज इट इज लिख देंगे, उसी तरह लिख देंगे, माइनस, फिर आप क्या करेंगे, नीचे वाले को उसी तरह लिख देंगे, ऊपर वाले सॉरी ऊपर वाले को उसी तरह लिख देंगे, देखिए ये मैं यू लिख रहा हूँ और नीचे वाले का कर देंगे डिफरेंशिएशन। तो ये था रूल नंबर तीसरा, ठीक है। तो देखिए आपका ये जो रूल होता है, ये वाला रूल, इसको आप कहते हैं कोसेंट रूल, कोसेंट का नियम है, ठीक है, कोसेंट रूल है। और ये वाला जो आपके सामने है, देखिए आपस में दोनों मल्टीप्लाइड थे, तो ये वाला जो रूल होता है वो कहलाता है प्रोडक्ट रूल, ठीक है। क्या रूल, कौन सा रूल होता है, प्रोडक्ट रूल। इसे एक और कहा चीज कही जाती है लाइबनिट्ज फॉर्मूला, ठीक है। लाइबनिट्ज फॉर्मूला से नाम से फेमस है, L E I B N I T Z, ठीक है, लाइबनिट्ज फॉर्मूला के नाम से भी ये प्रसिद्ध है। तो आपको पहला ये नियम, दूसरा नियम, तीसरा नियम याद रख लेना है। जो मैंने पांच डिफ्रेंसिएशन है वो बेसिक आपको याद रख लेना है, बाकी मैं ग्रुप में सेंड कर दूंगा, ठीक है। और कुछ मूव ऑन करते हैं हम डेरिवेटिव ऑफ कंपोजिट फंक्शन। तो देखिए अभी तक हमने सिंपल डिफरेंशिएशन के फॉर्मूला मैंने आपको बताया है, ठीक है, साफ साफ चीज़ें मैं आपको बता दी, आपके सामने रख दी है, भाई ऐसा होता है याद कर लो, ठीक है। लेकिन अब आपके सामने क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ मैं। तो कंपोजिट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करते हैं।
तो आपके सामने फंक्शन क्या दिया हुआ है, एफ ऑफ एक्स बराबर टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब। अच्छा, यहाँ पर देखिए अंदर जो है वो फंक्शन कंपोजिट है। हम तो पढ़े भाई, क्या पढ़े हैं, हम पढ़े हैं भाई एक्स क्यूब का डिफ्रेंसिएशन जो होता है, एक्स क्यूब का डिफ्रेंसिएशन जो होता है वो होता है तीन एक्स स्क्वायर होता है, होता है कि नहीं होता बताइए, तीन एक्स स्क्वायर होता है। क्या करते हैं भाई, तीन को आगे ले आते हैं, ऊपर एक घटा देते हैं। लेकिन यहाँ पर आपके सामने अंदर एक्स स्क्वायर नहीं है। अब ये एक समस्या बन के आ गई आपके सामने, भाई क्या करें। तो इसी के सोल्यूशन के लिए मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि इस तरह के फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करने के लिए जब कभी भी अंदर कैसा फंक्शन दिया होगा, कंपोजिट फंक्शन दिया होगा, उस केस में उसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम करते क्या हैं, ध्यान से देखिएगा जो मैं करूंगा। यहाँ पर क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। तो मैं वही चीज़ अपनाऊंगा, इसको मैं कुछ पल के लिए मान लूंगा कि भाई ये हमारा x ही है, कुछ पल के लिए मान लेते हैं x ही है, तो ये क्या हो जाएगा आपके सामने, थ्री, थ्री आगे आ जाएगा, ठीक है, एक्स स्क्वायर, ठीक है, x ही मान के मैंने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया, ठीक। अब यहाँ पर देखिए अंदर तो यहाँ पर x था नहीं, x कुछ और था, तो क्या करते हैं हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं इस पूरे फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन, डिफ्रेंसिएशन मल्टीप्लाई कर देंगे इस पूरे फंक्शन का, ठीक है। चलिए इसको जनरली यदि हम लिखना चाहें, मान लीजिए आपके सामने टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब है, तो आप इसको कैसे लिखेंगे, आप इसको लिखेंगे बेसिकली, चलिए मैंने आपको बता ही दिया है, उसको मैं फॉर्मूले के रूप में बाद में बताऊंगा। आपको यहाँ पर ध्यान क्या रखना है, अंदर कंपोजिट फंक्शन क्या करेंगे आप, मान लेंगे कि भाई ये जो है वो x ही है, और x मान के क्या कर दिया मैंने, डिफ्रेंसिएशन कर दिया। फिर याद आता है यार ये तो x था ही नहीं, कुछ और ही था, कंपोजिट फंक्शन था भाई, तो कंपोजिट फंक्शन था उसका भी हम डिफ्रेंसिएशन मल्टीप्लाई में लिख देते हैं। अच्छा, टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा ये बताइए। अभी मैं आपको बताया कि u plus minus we का होल डिफ्रेंसिएशन करते तो क्या होता है, u differentiation plus minus का v का डिफ्रेंसिएशन होता है, ठीक है। तो इंडिविजुअली डिफ्रेंशिएट करते तो यहाँ पर क्या दिया है भाई, टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंसिएशन दिया है, ठीक है। अच्छा, टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंसिएशन दिया है तो उसको कर देंगे होल डिफ्रेंसिएशन, होल डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, टू एक्स का डिफ्रेंसिएशन प्लस वन का डिफ्रेंसिएशन। वन क्या है यहाँ पर है, वन है कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म का डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो वो जीरो के बराबर आता है, याद रखिएगा। कांस्टेंट टर्म का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो किसके बराबर आता है, जीरो के बराबर आता है। यहाँ पर देखिए टू इंटू एक्स का डिफ्रेंसिएशन दिया है। अच्छा, जब कभी भी वेरिएबल के साथ कांस्टेंट मल्टीप्लाई होता है, देखिए x है यहाँ पर, x के साथ कांस्टेंट क्या है, टू, मल्टीप्लाई है तो उसको निकाल देंगे बाहर और इसका करेंगे डिफ्रेंसिएशन। अच्छा, x का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, x का डिफ्रेंसिएशन होगा यहाँ पर वन माइनस वन, वन आगे आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या था, x की पावर वन था तो इसको आगे ले आओ वन और ऊपर एक घटा दोगे तो x की पावर जीरो क्या होगा, वो होगा वन, ठीक है। तो यहाँ से आपके सामने हो जाएगा टू। इसका मतलब ये है कि टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंसिएशन क्या आ गया, वो आ गया आपके सामने टू। तो यहाँ से आपके डायरेक्ट आंसर आएगा three into two, two x plus one का होल स्क्वायर, ठीक है। बहुत ही सिंपल था। क्या करना है भाई, अंदर वाले को अपना वही पुराना वाला एक्स मान के डिफ्रेंशिएट करना है, फिर बाद में याद आएगा अरे ये तो एक्स था ही नहीं, जब एक्स नहीं था तो अंदर वाले का डिफ्रेंशिएशन करते हैं। अब वो कैसे किया हमने, u plus minus we का होल डिफ्रेंशिएशन का जो हमने रूल पढ़ा था वो लगा दिया, ठीक है। और तीसरी चीज़ क्या सीखी यहाँ पर, तीसरी चीज़ सीखी कि जब कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन होता है जीरो। चौथी चीज़ क्या सीखी कि वेरिएबल से, किसी भी वेरिएबल से कांस्टेंट मल्टीप्लाई है डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं तो कांस्टेंट बाहर निकल जाता है, फिर उस वेरिएबल को छेड़ो, कांस्टेंट को मत छेड़ना यदि मल्टीप्लाई है, यदि साथ में मल्टीप्लाई है चुपचाप बाहर निकाल देना, छेड़ने का प्रयास नहीं करना है। चलिए अब हम इसमें बढ़ते हैं आगे। ये तो आपके सामने कंपोजिट फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन हो गया। नेक्स्ट टॉपिक है आपके सामने चेन रूल का, ठीक है। चेन रूल को हम सीधे पढ़ेंगे एक एक एग्जाम्पल से। तो आपके सामने ये फंक्शन दिया हुआ है f of x is equal to sine x square, ठीक है। अच्छा, हम तो पढ़ी पढ़े हैं साइन एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो होता है कॉस एक्स, लेकिन जो दिक्कत है यहाँ पर, जो दिक्कत है वो है आपके सामने अंदर जो यहाँ पर फंक्शन है वो एक्स स्क्वायर है, भाई करे क्या। तो इस केस को सॉल्व करने के लिए हम क्या मान लेते हैं कि जो भी अंदर फंक्शन है एक्स स्क्वायर उसको मान लो आप टी, ठीक है। यदि हम मान लेंगे तो ये जो फंक्शन एफ ऑफ एक्स था वो बन के आ जाएगा f of t sine t. अच्छा, अब ये फंक्शन बन के आ गया है टी के टर्म में, ये फंक्शन किस टर्म में बन के आ गया, टी के टर्म में। अच्छा, अब इस साइन टी का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लिखेंगे मान लो यदि ये y है, y है तो d y by d t करेंगे। यहाँ क्योंकि ये t है तो t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन होगा, तो ये कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा cos t के बराबर, ठीक है, cos t, ठीक। लेकिन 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 आपके सामने एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है, हमें क्वेश्चन में क्या चाहिए था, d y by d x चाहिए था। क्या चाहिए था भाई मेरे, d y by d x चाहिए था। हमें तो d y by d t मिल रहा है, तो एक काम करो डी टी से मल्टीप्लाई कर दो और डी एक्स से डिवाइड कर दो। अच्छा, d t d t cancel हो जाएंगे, d y by d x होगा, लेकिन हम अच्छा इसीलिए हम क्या करेंगे, डी टी से मल्टीप्लाई कर देंगे और डी एक्स से डिवाइड कर देंगे, या यदि एल एच एस में ऐसा किया है तो आर एच एस में भी यही करना पड़ेगा, डी टी से मल्टीप्लाई डी एक्स से डिवाइड। अच्छा, d t by d x क्या है, टी कोई फंक्शन है एक्स के टर्म में है, क्या है, देखिए एक्स स्क्वायर, तो d t by d x क्या होगा, d t by d x बताइए क्या होगा, यहाँ से d t by d x बताओ ना क्या होगा, वो होगा टू एक्स, पावर वन, टू को आगे ले आओ, x to the power one हो जाएगा, तो ये क्या होगा, टू एक्स होगा। इसका मतलब ये क्या हो गया, cos t multiplied by two x, t क्या था आपके सामने, t था क्या आपके सामने, एक्स स्क्वायर, तो ये आपको मैंने एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर होगा, ठीक। तो बताइए आपको समझ में आ गया होगा क्या किया मैंने कि अंदर जो भी फंक्शन होगा उसको।